नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ssc adda247 पर। मेरा नाम है नवदीप सिंह और जैसा कि आप सब जानते हो सीजीएल के टीयर टू की प्रिपरेशन के लिए हम लोग यहां पर जुड़ चुके हैं लाइव। काफी डिटेल में चर्चा होती है जनरल स्टडीज की और जिन किन्हीं को भी अच्छे तरीके से जनरल स्टडीज का डिस्कशन करना है, अच्छे तरीके से आपको डिटेल्स जाननी है, आप यहां पर आकर के इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। रोज दोपहर तीन से चार हम आपसे मुलाकात करते हैं दोस्तों, और आज के इस सेशन में हम लोग आगे चल करके जानने वाले हैं महत्वपूर्ण हिस्ट्री के क्वेश्चंस के बारे में। तो आज का जो पार्ट है दोस्तों, आज का पार्ट भी है हिस्ट्री के बारे में और हिस्ट्री का सेकेंड पार्ट। और मैं हिस्ट्री पढ़ाते टाइम हमेशा आपको एक बात बोलता हूं और उस बात को याद भी रखिएगा कि हिस्ट्री में हो सकता है एच आई वाले भाग में लोगों को इंटरेस्ट ना हो, लेकिन ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं पूरे भारतवर्ष में जिसको एस टी ओ आर वाई ना पसंद हो। यानी कि भारत में हिस्ट्री पढ़ने वाले हर व्यक्ति को स्टोरी पसंद होती है। अब हिस्ट्री का जरूर थोड़ा सा लोचा होता है, तो स्टोरीज के फॉर्म में हम लोग जानते हुए चलेंगे, बातों को करते हुए चलेंगे, इंटरेस्टिंग बनाएंगे इस पूरे डिस्कशन को। तो चलिए आज के इस सेशन में दोस्तों शुरू कर देते हैं हम आज हिस्ट्री के डिस्कशन को। तो एक बार आप सभी से गुजारिश है कि फटाफट लिंक को कॉपी करिए, शेयर कर दीजिए और उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं हमारे इस काम पर आगे। पर उससे पहले एक महत्वपूर्ण और जरूरी सूचना जो मैं आप सभी को देना चाहता हूं वो ये है कि यदि आपने अभी तक अड्डा 247 ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो भाई कर लो। पहले आप लोगों का ये बहाना होता था कि सर आईफोन में अड्डा 247 है भी या नहीं, तो पहले ये बात सही है कि हम सिर्फ एंड्रॉयड पर थे, लेकिन अब एंड्रॉयड से आईओएस पर भी आ गए हैं। यानी अगर आप आईफोन यूज़र हैं तो भी आप अड्डा 247 ऐप ले सकते हैं। दोस्तों इसमें प्रीमियम स्टडी मटेरियल मिलता है आपको, करंट अफेयर्स और जॉब अलर्ट मिल जाते हैं, डेली की क्विज मिल जाती हैं, सब्जेक्ट वाइज भी क्विज मिल जाती हैं। तो अगर इतना सब कुछ आपको सिंगल ऐप डाउनलोड में मिलता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो भाई लेने में क्या दिक्कत है, आप आराम से इसे ले सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों नैना, बुनू, पीहू, सुमंत और Monika ji, very very good afternoon. और चलिए शुरू करते हैं आज के डिस्कशन को और हम लोग जानना शुरू करेंगे कि कितनी महत्वपूर्ण चीजें आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने लेकर के आया हूं और इसका सही आंसर दीजिए और हम लोग डिस्कशन करना शुरू करते हैं। भारत में मानव के अस्तित्व का सबसे पहला प्रमाण किस स्थान पर मिला था? मैकाल हिल्स पर मिला था। Maikal hills by the way आपको बता दूं ये सतपुड़ा रेंजेस में आते हैं। और दूसरा सिंधु घाटी में मिला था। बाय the way मैं आपको बता दूं कि सिंधु घाटी पूरी की पूरी सभ्यता भारत के नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया और आज के करंट डे पाकिस्तान में थी।
इसके अलावा तीसरी, जब नर्मदा घाटी की बात करते हैं तो नर्मदा घाटी पूरी तरीके से मध्य प्रदेश में। और इसके अलावा दोस्तों हम चर्चा करते हैं नल्ला मल्ला हिल्स। तो नल्ला मल्ला हिल्स आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि ये ईस्टर्न घाट का हिस्सा है। जियोग्राफी जब पढ़ेंगे तो जियोग्राफी में काफ़ी कुछ चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। फटाफट से बताइए कि क्या सही आंसर होना चाहिए इसका। भारत में मानव के अस्तित्व का, यानी हम बात कर रहे हैं existence of humans in India, सबसे पहले कहां पता चला? दोस्तों पहले हुआ करते थे प्राचीन युग में आदि मानव, और प्राचीन युग में जब आदि मानव होते थे तो हम लोग उन्हें कहा करते थे प्रिमिटिव मैन, है ना। ये हम लोगों ने सुना हुआ है कि हम लोग उन्हें कहते थे प्रिमिटिव मैन। और ये जो आदिमानव थे धीरे धीरे आगे चल करके सब कुछ बेहतर करते गए, सिविलाइज्ड होते गए, और जब ये सभ्य हो गए तो सभ्य होने के बाद आज जीएस पढ़ रहे हैं, <laughs> है ना। तो आदिमानवों की ही तो संतान है कहीं ना कहीं हम लोग भी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा नर्मदा वैली। नर्मदा वैली के बारे में ये बात की जाती है। हमेशा याद रखिए, इंडस वैली में सर्वप्रथम मानव का अस्तित्व नहीं पाया गया। मानव के अस्तित्व के और पहले भी पाषाण युग की हम लोग बात करते हैं, स्टोन एज की। स्टोन एज के पहले हम लोग पैलियोलिथिक एज की बात करते हैं। तो दोस्तों पैलियोलिथिक एज या जो पूरा पाषाण काल था उस वाले एज में भी प्रिमिटिव मैन थे। देन उसके बाद आया मिड स्टोन एज, मध्य पाषाण काल, फिर आया न्यू स्टोन एज, नव पाषाण काल। इस पूरे 20 लाख साल के टाइम पीरियड में आपको अर्लीस्ट एग्जिस्टेंस ऑफ ह्यूमंस कहां मिलता है? तो दोस्तों यहां याद रखिएगा, अर्लीस्ट एग्जिस्टेंस ऑफ ह्यूमंस मिलता है आपको नर्मदा की वैली में। तो बिल्कुल ये याद रखना है आपको, नर्मदा वैली है जो रिफ्ट वैली बनाती है। और मैं आपको एक और बात बता देता हूं दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक विलेज है जिसका नाम है हथनोरा। आप लोगों ने क्या भीमबेटका की गुफाएं सुनी हैं? जल्दी से बताओ, भीमबेटका की गुफाएं आप लोगों ने सुनी है क्या? भीमबेटका जरूर सुना होगा भीमबेटका के बारे में कि वहां पर बहुत पुराने चित्र भी पाए गए थे और वो नर्मदा नदी के तट पर ही स्थित है भीमबेटका नाम की साइट। तो दोस्तों ये भी याद रखना कि अर्लीस्ट एविडेंस जो ह्यूमंस का इंडिया में मिलता है वो नर्मदा में ही मिलता है, मध्य प्रदेश के हथनोरा विलेज में। और नर्मदा ह्यूमन को हम लोग नर्मदा मैन कहते हैं और साथ ही साथ इनको कहते हैं होमो इरेक्टस। अब दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे होमो इरेक्टस क्या होते हैं। ह्यूमन इवोल्यूशन की बात करें, हम मानव विकास की बात करें तो मानव विकास धीरे धीरे हुआ है। पहले इंसान किस तरह के हुआ करते थे और बाद में किस तरह के हुए, हम अपने आप को कहते हैं होमोसेपियंस। होमोसेपियंस मतलब मानव की सबसे विकसित प्रजाति अभी तक जो हम लोग कहते हैं स्वयं को, हम होमोसेपियंस हैं। पर दोस्तों होमोसेपियंस के पहले लोग कैसे होते थे, तो ये देख रहे हो, इस व्यक्ति को देखिए, ये था होमो इरेक्टस।
है ना। ये होमो इरेक्टस था, हम लोग होमो सेपियंस हैं। जियोलॉजिस्ट हुआ करते थे एक जिनका नाम है अरुण सोनकिया, और अरुण सोनकिया साहब ने इसके बारे में पता लगाया था। तो दोस्तों हम लोग होमो सेपियंस हैं, ये लोग होमो इरेक्टस थे, ठीक है। आकाश मिश्रा जी, आम खाओ गुठलियों पे क्या ध्यान देना। तो देखिए सबसे पहले कौन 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 से लोग हुआ करते थे, तो सबसे पहले हुआ करते थे ऑस्ट्रेलोपिथेकस एफ्रेनेसिस, और ऑस्ट्रेलोपिथेकस एफ्रेनेसिस के बाद होते थे होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस के बाद होते थे होमो इरेक्टस, फिर उसके बाद होते थे होमो नियांडरथैलेनिस, और उसके बाद होते थे होमो सेपियंस। तो ये होमो सेपियंस जिनकी आज हम बात करते हैं दोस्तों, ये आज की बात है, ठीक है। ये जो आज की बात कर रहे हैं ये यहां पर हैं। आप में से कितने लोगों को पता था कि मानव विकास ऐसे हुआ है? आप लोगों ने देखा होगा ना, पहले एफ्रेनेसिस से हैबिलिस, इरेक्टस, फिर उसके बाद नियांडरथैलेनेसिस और उसके बाद होमो सेपियंस। ये देखिए, ठीक है। तो ये आपको जबरदस्त तरीके से याद रखना है। मैं बुक्स वगैरह सजेस्ट कर दूंगा अभी आगे चल करके। चलिए आगे चलकर एक और क्वेश्चन पर डिस्कशन करें। बताइए फाहियान जो था वो किसके शासनकाल में भारत आया? फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया? चंद्रगुप्त सेकंड, समुद्रगुप्त, रामगुप्त या कुमारगुप्त? इनके बारे में आपको वैसे भी बता चुका हूं, कई सारी चीजें हम लोगों ने चर्चा की हैं दोस्तों। चंद्रगुप्त सेकंड को जब हम लोग कहते हैं तो एक टाइटल अडॉप्ट किया था इन्होंने, और इन्होंने स्वयं को कहा था विक्रमादित्य। तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य चंद्रगुप्त सेकंड ही है। समुद्रगुप्त के बारे में तो हम लोगों ने कितने सारे टाइटल पढ़े कल, कविराज भी कहते हैं इन्हें, इन्हें ही कहा जाता है सर्वराक्षोजेता, और इन्हें ही कहा जाता है Napoleon of India, Napoleon of India, और इन्हें ही कहा जाता है लिच्छवी दौहित्र। दोस्तों रामगुप्त याद रखिएगा, रामगुप्त वही शासक था जिसकी वाइफ का नाम था ध्रुव देवी, और मेरे ख्याल से ये कहानी मैंने आपको कल बताई थी कि कैसे ध्रुव देवी को शक राजा ने पकड़ लिया था, चंद्रगुप्त सेकंड ने छुड़ाया था, ठीक है, चंद्रगुप्त सेकंड ने छुड़ाया था उसे। और कुमारगुप्त की बात क्या ही करनी, Kumaragupta has said to be founded Nalanda university. तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी यह भी याद रखिएगा, none other than the Kumaragupta. तो फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था भाई, है ना, फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? Saru and Divya, your comments are visible. तो फाहियान आया था चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में भारत, ठीक है ना, चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में भारत आया था।
ये भी याद रखना है आपको, जब फाहियान इंडिया आया तो फाहियान का चेहरा देखो एक बार, पता है ये देखिए घोड़ा लेकर के ये हिमालय की तरफ से टहलता हुआ चीन की तरफ से इंडिया आ गया। और सोचो Fahien started his journey from China in 399 AD, और 399 एडी में ये पहुंचा यहां पर, और उसके बाद लगभग 411 एडी के आसपास तक भारत में रुका। चंद्रगुप्त टू उस समय पर रूलर हुआ करते थे, बिकॉज चंद्रगुप्त टू ने जो रूल किया है वो 385 एडी से लेकर के 415 एडी तक रूल किया है। तो ये जो इनका एक समयकाल है लगभग 30 सालों का, इस 30 सालों के समयकाल को भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग कहा जाता है। दोस्तों ये भी याद रखिएगा, golden era of ancient India, प्राचीन इतिहास का स्वर्णिम युग या भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग कौन सा है? गुप्ता एरा को कहा जाता है। बहुत सारी चीजें इन्होंने डेवलपमेंट के तौर पर की थी, बहुत शानदार तरीके से डेवलपमेंट किया था गुप्तों ने। भाई गुप्तों ने सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन पर बहुत काम किया, मार्केट को चलाने पर बहुत सारा काम किया, कोर्ट्स बनाए, कोर्ट कोर्ट के अलावा दोस्तों इन्होंने मिनिस्टर्स को अपॉइंट करना शुरू किया जो महत्वपूर्ण तरीके से राजा को सलाह देते थे। तो अगर ये सब कोई भी व्यक्ति कर रहा है तो स्वाभाविक सी बात है वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत अच्छा बना रहा है। So that was the correct answer. अभी आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बताइए, the Gupta emperor who defeated the Hunas was. जल्दी से बताओ कौन से गुप्ता एम्परर ने हूणों को हराया था? हाँ, सुमन कह रही हैं ये पिक किसने बनाई होगी। ये पिक इंटरनेट से मैंने ली थी, ये एक जस्ट इलस्ट्रेशन है कि इस तरह से वो आया होगा घोड़ा वोड़ा लेकर के, बाकी ऐसा तो नहीं है कि <laughs> उसी व्यक्ति की फोटो है वो। फटाफट बताइए क्या आंसर होगा इसका। दोस्तों सेशन में बने रहना है और नॉलेज आपको गेन करते रहना है, ज्यादा से ज्यादा नॉलेज आपको गेन करना है। तो जल्दी से आंसर आप लोगों ने दिया है और आप लोगों ने कहा है कि हूणों को हराने वाले व्यक्ति का नाम क्या था। तो दोस्तों ये बता दूं आपको, हूणों को हराने वाला था स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के बारे में जब आप पढ़ते हो ना, स्कंदगुप्त महान शासक था। और ये कहा जाए अगर कि गुप्त वंश का अंतिम महान शासक, गुप्त वंश का अंतिम महान शासक, तो दोस्तों इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि गुप्त वंश का अंतिम महान शासक यही स्कंदगुप्त हुए। स्कंदगुप्त के बाद जो बाकी राजा हुए उन बाकी राजाओं ने फिर इसे संभाला नहीं। गुप्त वंश धीरे धीरे पतन की ओर बढ़ा और लगभग चार सौ सड़सठ एडी के आसपास से लेकर के 550 एडी के बीच में बहुत सारे राजा बदले और उन राजाओं के बदलते बदलते धीरे धीरे गुप्त वंश पूरी तरीके से तबाह हो गया। तो गुप्ता डायनेस्टी खत्म कब हुई थी? गुप्ता डायनेस्टी खत्म हुई थी एक्चुअली स्कंदगुप्त के बाद ही। और Skandagupta has defeated the Hunas. हूण कौन थे? हूण थे बेसिकली सेंट्रल एशियन ट्राइब्स। ये याद रखिएगा, ये सेंट्रल एशियन ट्राइब्स हुआ करते थे। ये इंडिया पे आए, इंडिया पे इन्होंने अटैक किया और जब ये इंडिया पर अटैक कर रहे थे उस टाइम पर स्कंदगुप्त ने इनको अच्छे से रेजिस्ट किया। भीतरी इंस्क्रिप्शन, भीतरी इंस्क्रिप्शन या दोस्तों भिटारी शिलालेख कहते हैं इसे। भिटारी शिलालेख में सब कुछ आपको मिलता है, है ना। इसको भीतरी शिलालेख कहते हैं और भीतरी शिलालेख में आपको पूरा वर्णन मिलता है कि कैसे स्कंदगुप्त ने सभी के सभी हूणों को हराया था जो सेंट्रल एशियन ट्राइब्स भारत पर हमला कर रहे थे उस टाइम पे। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रहेगा ना दोस्तों। स्कंदगुप्त गुप्त रूलर था जिसने हूणों को हराया और हूणों को हरा करके लगभग फिफ्थ सेंचुरी एडी के आसपास उसने अपने पूरे खजाने को भी खाली कर लिया था। कहीं यह भी कारण माना जाता है कि खजाना धीरे धीरे खाली हुआ था स्कंदगुप्त के ही वजह से। भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन, ये जो शब्द हमने लिखा है इसको याद रखिएगा, इसी में मेंशन्ड है कि हूणों को हराया था स्कंदगुप्त ने। पॉइंट याद रहोगे ना? ठीक है, हूणों को हराया था स्कंदगुप्त ने। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है। और इन्हें क्या कहा जाता था ये भी याद रखिएगा, इंडो हेपे, है ना, इंडो हेप्थेलाइट्स, इंडो हेप्थेलाइट्स कहते थे इन्हें, या इन्हें कहा जाता था किदारित। और किदारित ये शब्द अगर कहीं पर यूज हो तो दोस्तों ये याद रखिएगा, किदारित जो शब्द था, किदराइट्स, ये किदराइट्स हूणों के लिए ही यूज किया जाता था। किदराइट्स जो था, किदराइट्स हूणों के लिए ही यूज किया जाता था। और वही लोग थे जो बड़े ही बर्बर किस्म के थे, और बर्बर किस्म के होते हुए, है ना, बर्बर किस्म के होते हुए वो भारत पर अटैक करना चाहते थे। ठीक है, चलो अब कोई पूछ रहा है कि सर ये भीतरी इंस्क्रिप्शन कहां पर था? दोस्तों गाजीपुर उत्तर प्रदेश, ये याद रखिएगा, गाजीपुर, गाजीपुर यूपी में भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन स्थापित है। आगे बढ़े, अगली चर्चा, which Gupta king repaired the Sudarshan lake. ये बढ़िया क्वेश्चन बनता है दोस्तों, सुदर्शन लेक के बारे में शानदार इतिहास पूछा जाता है, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। फटाफट आंसर करना शुरू करो, जल्दी से बताओ कि इसमें से कौन से गुप्त किंग थे जिन्होंने सुदर्शन लेक को रिपेयर किया था। सुदर्शन लेक को बनाया किसने, सुदर्शन लेक को रिपेयर किसने किया, ये पूरी एक कहानी है दोस्तों, और उसी के बारे में हम लोग जानेंगे। देखो फटाफट यार शेयर कर दो, आप लोग शेयर करोगे, पढ़ाई करोगे, तभी जाकर के आप लोगों के नंबर अच्छे आएंगे। और सीजीएल के टीयर 2 के इस बैच में हम चाहते हैं कि आपके और बेहतर नंबर स्कोर हों। ठीक है, तो इसका सही आंसर, हाँ दोस्तों इसका सही आंसर आप लोग याद रखिएगा कि इसका सही आंसर होने वाला है which Gupta king repaired the Sudarshan lake. कुछ लोग कह रहे हैं बी, कुछ लोग कह रहे हैं समुद्रगुप्त, कुछ लोग कह रहे हैं श्रीगुप्त, कुछ लोग कह रहे हैं चंद्रगुप्त फर्स्ट। नहीं, इसका बी सही आंसर नहीं होगा, इसका स्कंदगुप्त ही सही आंसर होगा। स्कंदगुप्त ने ही सुदर्शन झील की मरम्मत करवाई थी, समुद्रगुप्त ने झील की मरम्मत नहीं करवाई थी। ठीक है, हम्म देखो, हाँ दिव्या जी, आप कोई भी gk की बुक मार्केट से पढ़ सकती हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अड्डा 24/7 पब्लिकेशन की भी बुक आप यूज़ कर सकती हैं, उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक, अगर मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी बात बताऊं सुदर्शन लेक के बारे में, तो आपको जान करके बड़े आश्चर्य होगा कि सुदर्शन लेक में ऐसा भी कुछ था क्या। तो चलो जानना शुरू करते हैं कि आखिर सुदर्शन लेक में ऐसा था क्या। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आज सुदर्शन लेक की। सुदर्शन लेक सबसे पहले कहां पर स्थित है? तो ये याद रखिएगा, ये गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है, गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है। और सबसे पहले इसका कंस्ट्रक्शन किसने करवाया था? तो दोस्तों इसका कंस्ट्रक्शन, इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में ऐसा कहा जाता है कि एक व्यक्ति था, है ना, एक व्यक्ति था जिसका नाम था पुष्यगुप्त, और पुष्यगुप्त गवर्नर हुआ करता था चंद्रगुप्त मौर्य का, गवर्नर ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य। इस व्यक्ति ने सबसे पहले जूनागढ़ गुजरात में सौराष्ट्र में सुदर्शन लेक का निर्माण करवाया था। और दोस्तों यह भी पॉइंट यहां पे याद रखिएगा, सुदर्शन लेक का निर्माण जब किया गया था तो दो नदियों को आपस में बांधा गया था, उसमें से एक नदी का नाम है पलाशनी रिवर और दूसरी नदी का नाम है सुवर्ण सिट्टा रिवर, सुवर्ण सिट्टा। तो एक तरफ पलाशनी और दूसरी तरफ सुवर्ण सिट्टा नदी, इन दोनों नदियों को बांध दिया गया था और इन दोनों नदियों को बांध करके सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था। उसके बाद अब आगे चलते हैं हम लोग, तो आगे चलकर जानते हैं कि पहली बार फर्स्ट टाइम इसका रिकंस्ट्रक्शन किसने करवाया। तो ये जब क्वेश्चन पूछा जाता है पहली बार रिकंस्ट्रक्शन, तो दोस्तों एक राजा हुआ करता था जो उज्जैन का लोकल राजा था और उसने रुद्रदामन वन कहते हैं उसे, और उसने पहली बार फर्स्ट टाइम उसने विक्रमादित्य का टाइटल अडॉप्ट किया था। दोस्तों ये याद रखिएगा, विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य का टाइटल अडॉप्ट किया था रुद्रदामन वन ने। विक्रमादित्य फर्स्ट रुद्रदामन वन को ही कहते हैं, और इसी ने रिपेयर करवाया था सुदर्शन लेक। ठीक है, ये याद रखिएगा, रिपेयर्ड सुदर्शन लेक। और सुदर्शन लेक को रिपेयर करवा के इसने मेंशन कहां करवाया है दोस्तों? तो जूनागढ़ के शिलालेख में। Junagadh inscription talks about the repairing of Sudarshan lake, और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया शिलालेख है। आमतौर पर जो शिलालेख हुआ करते थे वो ब्राह्मी लिपि में हुआ करते थे ना, प्राकृत भाषा में या पाली भाषा में। वो ब्राह्मी लिपि या प्राकृत और पाली भाषा की अशोक के समय पर यूज होती थी उन 33 पिलर इंस्क्रिप्शंस में। लेकिन यहां पर जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन जो था वो संस्कृत भाषा में लिखवाया था रुद्रदमन फर्स्ट ने, या इसे ही कहा जाता है पहला विक्रमादित्य।
ठीक है, उसके बाद दूसरा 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 पॉइंट जब हम लोग यहां पर पढ़ते हैं तो वो ये है कि भाई सुदर्शन लेक का दूसरी बार रिकंस्ट्रक्शन किसने करवाया? तो सुदर्शन लेक का दूसरी बार रिकंस्ट्रक्शन करवाया था अपने गवर्नर सुविशाख से, और सुविशाख का बेटा हुआ करता था, नाम था उसका चक्रपलीत, और चक्रपलीत ने सुदर्शन लेक का पुनर्निर्माण करवाया था और यह हुआ था स्कंदगुप्त के शासनकाल में। तो दोस्तों स्कंदगुप्त के शासनकाल में सुदर्शन लेक पर एक बार फिर से काम हुआ जो कि ऑलरेडी रुद्रदामन वन द्वारा करवाया गया था। आपको कहानी याद आई पूरी की पूरी? तो ये सुदर्शन लेक गुजरात सौराष्ट्र में है और ये भी याद रखिएगा कंस्ट्रक्शन इसका पुष्यगुप्त ने करवाया था जो कि चंद्रगुप्त मौर्य का गवर्नर था। पलाशनी नदी और सुवर्ण सिट्टा नदी को बांध करके इस सुदर्शन झील का निर्माण किया गया था। एक बार रुद्रदामन वन ने और दूसरी बार स्कंदगुप्त ने इसका पुनर्निर्माण करवाया है। चलो फिर आगे चलते हैं और आगे चल करके एक नए प्रश्न की ओर दोस्तों बढ़ते हैं आगे। बताइए निम्नलिखित में से किस महाजनपद में भगवान बुद्ध ने परिनिर्वाण प्राप्त किया था? जल्दी से बताइए। परिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण की बात कर रहा हूं दोस्तों। यहां पर जब यह शब्द आता है ना महापरिनिर्वाण, तो ये याद रखिएगा महापरिनिर्वाण जो होता है वो देह त्याग को कहते हैं। महापरिनिर्वाण देह त्याग को कहते हैं। चलो बिल्कुल स्नेहा, बिल्कुल वही पॉइंट है जो मैंने बताया था। अशोक ने बिल्कुल नहीं करवाया था मरम्मत कन्हैया। और एक कोई तो मुझसे क्वेश्चन पूछ रहा है सीजीएल के एग्जाम के बारे में। चलिए बढ़िया है, तो इसका सही आंसर दोस्तों आप सभी लोगों को बताना है। चलो अब आगे चल करके दोस्तों अगली चर्चा हम लोग करते हैं। तो अगली चर्चा, हाँ अगली चर्चा हम लोग करेंगे। तो नेक्स्ट जो डिस्कशन है दोस्तों इसमें मल्ल महाजनपद आएगा। मल्ल महाजनपद में ही हुआ करता था कुशीनगर, और ये आप लोग जानते हैं जैसा कि मैंने कहा बनारस जो आज का वाराणसी है वत्स महाजनपद, उससे 180 किलोमीटर दूर एक जगह है। तो बनारस से कुशीनगर में जैसा कि मैंने आपको कहा था तीन सौ चार सौ तिरासी है ना, 483 बीसी में, 483 बीसी में गौतम बुद्ध जी को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था। इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा कर रखी है। ठीक है दिव्या, अरे कितनी बार बुक सजेस्ट करें, बोला तो है कि आप gk की कोई भी बुक पढ़ सकते हो मार्केट से लेकर, और साथ ही साथ अड्डा 24/7 पब्लिकेशन की भी किताबें पढ़ सकते हो। कोई भी बुक आप पढ़ लो ना, कोई भी बुक पढ़ने में मतलब आपको बुक पढ़ने से मतलब है, आप आराम से उसे कवर कर सकते हो।
एडोल्फ हिटलर, बाल ठाकरे, रिजले कौन थे मुझे नहीं पता, ये किस सेंस में आप पूछ रहे हो, एक बार सेंस बताओ तो मैं आपको बताऊंगा। बाकी आप गलत नहीं पूछ रहे हो, बस टॉपिक का नहीं पूछ रहे हो। भाई समुद्रगुप्त का कोई बेटा तो रिजले था नहीं, जिस रिजले के बारे में हम लोग बात करें, या रामगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय का भाई भी रिजले नहीं था, क्योंकि हम लोग चर्चा कर रहे हैं महा भगवान बुद्ध की, भगवान बुद्ध के शिष्यों में भी कोई रिजले नहीं था। तो अगर ये रिजले बीच में आया ही है तो ये रिजले आया कहाँ से? कॉन्टेक्स्ट तो बताओ भैया कि कौन था, कहाँ से आया था। आप बार बार एक कोई प्रश्न पूछ रहे हो तो उसका कम से कम कॉन्टेक्स्ट तो बता दो कि हाँ भाई यहाँ से लेकर के आया हूँ सर ये प्रश्न, रिजले मैंने वहां पढ़ा है। ऐसे तो रिजले नाम के कितने ही अंग्रेज रहे होंगे, गूगल में करेंगे तो। चलो हाँ जी दिव्या बिल्कुल आ जाएंगे, अड्डा 247 की पब्लिकेशन की बुक में सारे सारे आ जाएंगे, आप कर सकते हो उस पर। तो मल्ल महाजनपद इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब जल्दी से बताइए दूसरी जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? दूसरी जैन संगीति का आयोजन कहां पर हुआ था? <laughs> ठीक है जल्दी से बताइए, Where was the second Jain council held? दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन कहां पर हुआ था? हम्म जल्दी से बताइए क्या होने वाला है इसका सही उत्तर। तो दूसरी जैन संगीति का जो हाँ दूसरी जैन संगीति का जो आयोजन हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा दूसरी जैन संगीति का आयोजन हुआ था वल्लभी, और वल्लभी कहाँ है? वल्लभी है गुजरात में। ये पॉइंट याद रखिए। तो दोस्तों जैन संगीतियों के बारे में जब जब बात की जाती है, याद रखिए कोई भी जैन काउंसिल या बुद्ध काउंसिल होगी, इसमें कोई ना कोई भिक्षु दीक्षा किसी ना किसी राजा को देगा, या अगर मान लीजिए भिक्षा नहीं भी दे रहा, दीक्षा नहीं भी दे रहा, तो दीक्षा ना देने की स्थिति में कोई नए लिटरेचर को पूरी तरीके से शामिल किया जाएगा, यानी कि या तो कोई साहित्य लिखा जाएगा और या तो कोई लिखे जाएंगे स्क्रिप्चर्स यानी कि धर्म ग्रंथ। तो दोस्तों आप सभी लोगों को बता दूं कि जब जब बात धर्म ग्रंथों की आती है, जैन धर्म में कम धर्म धर्म ग्रंथ हैं, लेकिन उनमें से भी जो धर्म ग्रंथ महत्वपूर्ण हैं उनमें है बारह अंग एवं बारह उपांग। ठीक है ना, जैन धर्म में जो महत्वपूर्ण है वो याद रखिएगा बारह अंग व बारह उपांग, और ये बारह अंग व बारह उपांग लिखे गए थे इस दूसरी वाली जैन संगीत में। ठीक, इसका जो बौद्ध भिक्षु था, जिस व्यक्ति सॉरी जैन भिक्षु जो थे, जैन भिक्षु जिन्होंने ये करा था, उनका नाम था देवर्धिवर्मन, देवर्धि क्षमाश्रमन कहा जाता था उन्हें, देवर्धि क्षमाश्रमण। तो देवर्धि वर्मन क्षमाश्रमण या देवर्धि क्षमाश्रमण कहते थे, ये थे वो जैन मुनि, इनका नाम याद रखिएगा, ये थे वो जैन मुनि। और दूसरी बात यह है कि पहली वाली जैन संगीति कहाँ हुई थी, तो दोस्तों यह भी याद रखिए कि पहली वाली जैन संगीति हुई थी लगभग 300 बीसी में, 300 ईस्वी पूर्व, और वो हुई थी पाटलिपुत्र में। और पाटलिपुत्र में उस समय पर राजा हुआ करते थे, नाम था उनका चंद्रगुप्त मौर्य। ये पॉइंट याद रखिए, नाम था उनका चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म की दीक्षा दिलवाई थी एक व्यक्ति ने, नाम था उनका स्थूलभद्र। तो स्थूलभद्र हुआ करते थे जैन मुनि। और आप लोगों को एक मजेदार बात बताऊं, स्थूलभद्र के जितने फॉलोअर थे इन्हीं के फॉलोअर कहलाए श्वेतंबर, और भद्रबाहु के जितने फॉलोअर थे दोस्तों, भद्रबाहु के सभी फॉलोअर कहलाए दिगंबर। तो यहां पर आप यह भी एक फैक्ट जान सकते हो कि भद्रबाहु के फॉलोअर दिगंबर कहलाए और स्थूल बाहु के फॉलोअर, स्थूल भद्र के फॉलोअर कहलाए श्वेतंबर। क्लियर होगा? हम्म, चलो फिर आगे बढ़ा जाए। आगे चल करके हम लोग नेक्स्ट डिस्कशन करते हैं और नेक्स्ट डिस्कशन हम लोग आगे बढ़ाते हैं। हाँ जी, एडोल्फ हिटलर, बाल ठाकरे जी, बहुत बढ़िया लिखा आपने कि भारतीय नगरीय सेवा के प्रथम अधिकारी रिजले थे, जिन्होंने प्रथम बार वैज्ञानिक आधार पर भारत की जनसंख्या का प्रजातीय विभेदीकरण किया था। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलो फिर आगे चलें। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग करने वाले हैं दोस्तों, वो जल्दी से बताइए, निम्नलिखित में से किसे कामशोका के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से कौन कामशोका के नाम से जाने जाते हैं? फटाफट बताओ। बृहद्रथ को कहा जाता है, अशोक को कहा जाता है, सुशीम को कहा जाता है या कहा जाता है बिंदुसार को? निम्नलिखित में से किन्हें, निम्नलिखित में से किन्हें कामशोक के नाम से जाना जाता है? अब इनमें बहुत सारी चर्चा हो सकती है, बहुत सारा डिस्कशन हम लोग कर सकते हैं, जान सकते हैं कि आखिर क्या-क्या इन्होंने अपनी लाइफ में अचीव किया था, ठीक है ना, क्या-क्या इन्होंने अपनी लाइफ में अचीव किया था। तो चलिए देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका सही उत्तर, तो दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा अशोक। अशोक महान राजा थे। भारतीय इतिहास में जब महानतम राजाओं की लिस्ट जारी होती है तो उसमें से प्रथम नाम आपको अशोक का मिलता है। और महानतम राजा होने के पीछे कारण क्या था वह भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो यह थी कि जो अशोक हुआ करते थे यही है देवनाम पियदस्सी।
है ना। जेम्स प्रिंसेप ने जब देवनाम पियदस्सी के बारे में पढ़ा तो वो कंफ्यूज था पहले कि आखिर देवनाम पियदस्सी है कौन। बाद में पता चला कि वो और कोई नहीं अशोक थे। दूसरी बात दोस्तों, जब हम अशोक के बारे में पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि अशोक का परिवार बड़ा था। अशोक की रानियां हुआ करती थी। अशोक की रानियों के नाम, जैसे अब देखो, अशोक की रानी एक हुआ करती थी जिनका नाम था तिष्य रक्षिता। अशोक की ही रानी थी जिनका नाम हुआ करता था पद्मावती, यह भी याद रखिए, है ना। तो ऐसे ही अशोक की टोटल पांच रानियां हुआ करती थी। तो अशोक की रानियां में तिष्यरक्षिता, महादेवी, पद्मावती, ये रानियां ही थी। अशोक के बेटे भी हुआ करते थे। और अशोक के माँ का नाम क्या था? तो दोस्तों माँ का नाम था धर्मा, और धर्मा के अलावा इन्हें सुभद्रांगी भी कहा जाता है। और दूसरा, अशोक के पिता का नाम क्या था? तो यह भी याद रखिएगा, इनके पिता का नाम था बिंदुसार। और ऐसा कहते हैं कि इन्होंने शासन लगभग दो सौ उनहत्तर बीसी के आसपास शासन को अपने हाथ में लिया था। और ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने अपने सभी भाइयों को मार करके शासन अपने हाथ में लिया था। सभी भाइयों को मार के, है ना, सभी भाइयों को मार करके जब इन्होंने शासन अपने हाथ में लिया तो, तो इन्होंने दो सौ उनहत्तर बीसी तक, दो सौ उनहत्तर बीसी में शासन करना शुरू किया और दो सौ इकसठ बीसी यानी कि अपने शासन के लगभग नवें साल और आठवें साल में ही इन्होंने युद्ध लड़ लिया, कलिंग युद्ध। और कलिंग युद्ध में महामेघवर्मन, ये जो डायनेस्टी हुआ करती थी चेदि वंश, उस महामेघवर्मन के चेदि वंश से भिड़ गए और उसके बाद एक लाख लोगों का रक्त बहाया गया था। ऐसा कहते हैं कि एक लाख लोगों को मार डाला गया था इस युद्ध में, है ना। तो बौद्ध धर्म को इन्होंने अडॉप्ट किया, एक लाख लोगों को मारा था, ऐसा कहा जाता है, कहा जाता है, ये सिर्फ <laughs> माना जाता है। और इनकी एक वाइफ हुआ करती थी जिनका नाम था कौरुकी। और करुवकी या कौरुकी ये अगर अकेली वाइफ हैं दोस्तों जिनका नाम कहीं लेखों में मिलता है, बाकी जो पांच वाइफ हैं उनके बारे में तो कहा ही जाता है, पर ये अशोक की कौरुकी अकेली वाइफ है जिनका नाम शिलालेखों में मिलता है, ठीक है। निन्यानवे भाइयों को नहीं मारे थे, टोटल सौ भाई थे, टोटल सौ भाई थे और टोटल सौ भाइयों में से निन्यानवे भाइयों को नहीं मारा था, एक को छोड़ दिया था। ऐसा कहते हैं कि जो सबसे छोटा वाला भाई था उसका नाम था तिस्स, और उसका मुगाली पुत्र तिस्स से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी अशोक ने अपने लास्ट भाई को नहीं मारा था, छोड़ दिया था, बाकी सभी भाइयों को मार दिया था। तो कुल मिला के अगर सौ भाई रहे होंगे या निन्यानवे भाई भी रहे होंगे तो उनमें से दो बचे, एक अशोक और एक तिस्स। और दोस्तों ये जो निन्यानवे भाई वाली कहानी है ना, ये निन्यानवे भाई वाली कहानी वैसे सही नहीं हो सकती। कारण है इसका कि ये निन्यानवे भाई वाली कहानी आपको दीपवंश और महावंश में मिलती है, और दीपवंश और महावंश ये दोनों के दोनों श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लिखे गए धर्म ग्रंथ हैं। तो ये श्रीलंकाई श्रीलंकाई धर्म ग्रंथ हैं, ये भारत में लिखा हुआ कोई रिकॉर्डेड इतिहास नहीं है। इन्हीं के हिसाब से निन्यानवे भाई हुआ करते थे, है ना। तो ये बड़े, हाँ, बड़े अलग किस्म की बात हम लोग करते हैं इनके बारे में जब भी बात करते हैं तो ये अलग बात है। हालांकि अशोक का सबसे बड़ा भाई हुआ करते थे सुशीम, और सबसे पहले, है ना, सबसे पहले अशोक ने सुसीम को ही रास्ते से हटाया कि भाई इस व्यक्ति को हटाओ रास्ते से, इसलिए, है ना, इसलिए ये बात की जाए। Ashoka was very cruel ruler. बौद्ध धर्म की दीक्षा इन्होंने ली, ये याद रखिएगा, बौद्ध धर्म की दीक्षा किसने प्रेरित किया? तो दोस्तों इनके एक मंत्री हुआ करते थे जिन्होंने इन्हें राजा बनने के लिए प्रेरित किया, उनका नाम था उपगुप्त। ये मंत्री ने प्रेरणा दी। और बौद्ध धर्म के लिए भिक्षु कौन हुआ करते थे जो इन्हें दीक्षा दिलवाने आए थे? तो ये भी याद रखिएगा, बौद्ध धर्म के भिक्षु जिन्होंने इन्हें दीक्षा दिलवाई उनका नाम था मुगालीपुत्त तिस्स, मुगालीपुत्त तिस्स। और इनका इनके भाई तिस्स से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो मुगालीपुत्त तिस्स के बारे में हम लोग बात करते हैं। ये थे बौद्ध भिक्षु जिन्होंने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलवाई थी, ठीक है भाई। एडोल्फ हिटलर कहते हैं शिलालेख की खोज अशोक का सन नहीं बता रहे हैं अशोक के बारे में। यार तुम तो दांत गड़ा के बैठ जाते हो भाई, तुम्हारा ही क्वेश्चन पढ़े हैं, उसके बाद अट्ठारह सौ सैंतीस में जेम्स प्रिंसेप ने किया था, और वो तो रिजले के बारे में पूछना शुरू कर दोगे तो फिर उसी उसी को पूछोगे। अरे भाई अगर ऐसा है कि तुम्हें मालूम है तो तुम मुझसे पूछो मत, अगर तो तुम्हें मालूम नहीं है तो थोड़ा इंतज़ार कर लो। अब जब हम बात रिजले की नहीं कर रहे हैं तो फिलहाल यहाँ पर इतनी सारी चर्चाओं के बीच में टाइम निकाल करके बता देंगे, ठीक है। ये ये आपको याद रखना है। हाँ कन्हैया कह रहे हैं सर एक क्वेश्चन था कि मेरे मन में जहांगीर तो खुद नशेड़ी था, फिर तंबाकू पर बैन क्यों लगाया? जहांगीर आपको बता करके गया है कि मैं नशेड़ी था, या ऐसा कहीं आपने क्वेश्चन देखा है कि जहांगीर खुद नशेड़ी था तो उसने तंबाकू पर बैन क्यों लगाया? मतलब चलो जहांगीर ने तंबाकू पर बैन लगाया वो समझ में आता है, लेकिन स्वयं नशेड़ी था ये बात कहाँ लिखी हुई है भाई? चलो हाँ, कश्मीर विरोध, कश्मीर विद्रोह और तक्षशिला में विद्रोह हुआ था। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ करके दोस्तों ये बताइए जल्दी से, निम्नलिखित में से कौन सी समिति मौर्य प्रशासन में निर्मित वस्तुओं की बिक्री के लिए सार्वजनिक नोटिस दिए जाने की निगरानी के लिए जिम्मेदार थी? बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करो इसका। ऐसे ऐसे प्रश्न पूछते हैं यार आप लोग आकर के। फैक्ट पर बातें करो जो फैक्ट हैं, और बाकी ऐसे कहानियां बहुत सारी हैं, पर उन कहानियों में जाते जाते हमें अतिशयोक्ति भी नहीं करनी है। ऐसा भी नहीं था कि अतिशयोक्ति के जैसी थी कहानियां। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी समिति मौर्य प्रशासन में निर्मित वस्तुओं की बिक्री के लिए सार्वजनिक नोटिस दिए जाने की निगरानी के लिए जिम्मेदार थी? तो है ना, तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका सही उत्तर आप सभी लोगों को पता है, हो जाएगी मैन्युफैक्चरिंग आर्टिकल्स। निर्मित लेख समिति, निर्मित लेख समिति जो थी यही सार्वजनिक नोटिस दिया करती थी किसी भी तरीके से वस्तुओं की बिक्री के लिए। तो बी आंसर इसका सही हो जाएगा, ठीक है ना, बी आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके एक और नया प्रश्न हम लोग करेंगे। जल्दी से बताइए, निम्नलिखित में से किस स्थान में हाथी गुम्फा शिलालेख पाए गए हैं और हाथी गुम्फा शिलालेख कौन से धर्म के बारे में बताते हैं, यह भी लिखिएगा। आंसर करिएगा तो आंसर के साथ साथ यह भी लिखिएगा कि ए है, बी है, सी है या डी है, और साथ ही साथ कौन सा धर्म है जो हाथी गुम्फा शिलालेख में आपको मिलता है। जल्दी से बताओ, हाथी गुम्फा शिलालेख में आपको कौन से धर्म के बारे में जानकारी मिलती है? ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाएगा हमारे लिए। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि हाथी गुम्फा शिलालेख जो आप देखते हो वो मिलते हैं आपको उदयगिरी, और उदयगिरी, अच्छा ये तो लिख ही दिया, ओहो चलो फिर बढ़िया है। उदयगिरी जो हिल्स हैं, उदयगिरी हिल्स कहाँ पाई जाती हैं, तो ये भी याद रखिएगा, उदयगिरी हिल्स हैं भुवनेश्वर के निकट पूर्वी घाट में, भुवनेश्वर के निकट मतलब उन्हीं के नजदीक ही हैं। भुवनेश्वर कहाँ है? भुवनेश्वर है राजधानी उड़ीसा की। भुवनेश्वर की जगह इसे भुवनेश्वर पढ़ो, भुवनेश्वर ही राजधानी है, B H U B A, Bhubaneswar. अच्छा दूसरी बात उदयगिरी हिल्स के बारे में यह भी बता दूं आपको कि उदयगिरी हिल्स जो है इसमें हाथी गुम्फा शिलालेख है। और दोस्तों हाथी गुम्फा शिलालेख में याद रखिएगा आप कि यहाँ पर जैन धर्म के बारे में काफ़ी कुछ चर्चा की गई है। वैसे जब हम लोग ये बात करते हैं जैन धर्म के बारे में काफ़ी कुछ चर्चा की गई है, तो यहाँ पर देखिएगा, हाँ यहाँ पर एक बात है, जैन धर्म के बारे में हाथी गुम्फा शिलालेखों का निर्माण हुआ। चलो हाथी गुम्फा शिलालेखों का निर्माण किसने करवाया? तो खारवेल राजाओं ने, खारवेल राजा। और जब जब हम खारवेल राजाओं की बात करते हैं दोस्तों तो ये कौन सा वंश था? तो ये था महामेघवर्मन वंश, महामेघवर्मन वंश। और महामेघवर्मन वंश में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है ये जानना, महामेघवर्मन वंश ये चेदि वंश भी कहा जाता है, और इन्हीं लोगों ने जैन उदयगिरी गुफाओं का निर्माण करवाया। चलो अजंता की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था बता सकते हो आप? अजंता, हाँ अमरकंटक से नर्मदा नदी निकलती है, अमरकंटक मध्य प्रदेश में है। जल्दी से बताइए अजंता की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? Who who excavate who built Ajanta caves, ये आपके लिए क्वेश्चन है। आगे चला जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताइए नान नागसेन ने निम्नलिखित में से किसे बौद्ध धर्म में परिवर्तित किया था? अमरकंटक, आ, अरे हाँ, ये क्वेश्चन, नागसेन ने निम्नलिखित में से किसे बौद्ध धर्म में परिवर्तित किया था? मीनांडर को, डेमेट्रियस को, गोंदोफेरनेस को या मिथ्रदात को? आपको आज हम क्वेश्चन दे करके जाएंगे, ठीक है, आपको आज हम क्वेश्चन दे करके जाएंगे यहां पर। फटाफट आपको बताना है इसका सही उत्तर क्या होगा। राष्ट्रकूटों में कृष्ण ने करवाया था एलोरा का, परंतु यहां पर जो प्रश्न है दोस्तों, यहां पर प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से किसने बौद्ध धर्म में परिवर्तित किया था? नागसेन ने किसको बौद्ध धर्म में परिवर्तित किया था? तो कुछ लोग सी आंसर कर रहे हैं गोंदोफेरनेस को, कुछ लोग डेमेट्रियस कह रहे हैं। दोस्तों एक बात बताऊं आपको, नागसेन बौद्ध भिक्षु हुआ करते थे और नागसेन को मिला एक व्यक्ति जिसका नाम था मीनांडर, और मीनांडर हो जाएगा आपका सही उत्तर। मीनांडर एक हिंद यूनानी शासक था, इंडो ग्रीक रूलर था ये, और ये Indo Greek ruler, Indo Greek नहीं इंडो ग्रीक रूलर चाहता था कि भारत में वो भारत को एक्सप्लोर करे। तो सबसे पहले वो बौद्ध भिक्षु नागसेन के चक्कर में पड़ गया। अब बौद्ध भिक्षु नागसेन उसके दरबार में पहुंचे तो इन दोनों के बीच में जो गहन चर्चा हुई वो चर्चा को एक धर्म में ग्रंथ में लिखा गया है, और वो चर्चा जिस ग्रंथ में लिखी हुई है उस ग्रंथ का नाम है मिलिंद पान्हो। तो जब आप मिलिंद पान्हो पढ़ने जाते हैं तो मिलिंद पान्हो का सार कुछ ऐसा मिलेगा आपको कि चलिए मैं आपको बताता हूं सार कैसा है इसका, है ना, जो पढ़े और समझे वो। मीनांडर ने ही अपना नाम मिलिंद किया था, ये भी याद रखिएगा। मीनांडर ही है जिसे कालांतर में मिलिंद नाम से जाना गया। अब इनके बीच में चर्चा क्या हुई, नागसेन जाकर के मीनांडर के सामने बैठे तो मीनांडर ने पूछा, महाराज प्रणाम, कहाँ से आए हैं? तो उन्होंने कहा मेरी छोड़ो, तुम बताओ तुम कहाँ से आए? तो मीनांडर ने कहा मैं तो यहीं हूँ। बोले नहीं, इस दुनिया में कहाँ से आए? तो मीनांडर ने कहा भाई वही पथ जिससे सब कोई आते हैं, ऊपर से बना करके भगवान ने नीचे भेजा, हम आ गए। तो उसने कहा नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता भाई, जो बीत गया वो तो गत है, और जो आया ही नहीं वो अनागत है, और जो बीत भी गया है और नहीं भी आया है ऐसा हो नहीं सकता, और जो ना तो आया है और ना तो नहीं आएगा ऐसा सोचा भी नहीं जा सकता। तो अब बताओ तुम कहां से आए? तो हाथ जोड़ के बोलता है, गुरु मुझे इतने कठिन प्रश्न न पूछो, अपनी शरण में ले लो और मुझे बना लो अपना शिष्य। तो मिनांडर का मिलिंद पान्हो हो गया वहीं पर। तो दोस्तों इस मिलिंद पान्हो में ऐसी ही चर्चाएं लिखी हुई हैं, बहुत ही गूढ़ चर्चाएं, बड़ा जबरदस्त तरीके से इन्होंने, है ना, बड़ा जबरदस्त तरीके से इन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया है उसका, ठीक है। तो डेमेट्रियस, डेमेट्रियस कौन सा था दोस्तों, ये भी याद रखिएगा। डेमेट्रियस की जब हम लोग बात करते हैं ना, आप लोगों को बता दूं, डेमेट्रियस वही राजा था जो एक बैक्ट्रियन था, बैक्ट्रियन। और बैक्ट्रियन जो शासक थे इन्हीं को कहा जाता है यवन शासक। और इन यवनों में से डेमेट्रियस का ही एक सेनापति हुआ करता था जिसका नाम था अपोलोडस, और दूसरा सेनापति था जिसका नाम था मीनांडर। दोस्तों ये भी याद रखिएगा, मीनांडर और अपोलोडस, इनके बारे में पॉइंट याद रखना है। गोंदोफेरनेस किस वंश का महाप्रतापी राजा था? जल्दी से बताओ, गोंदोफेरनेस किस वंश का महाप्रतापी राजा था? किस वंश का सर्वाधिक प्रतापी राजा? और मिथ्रदात भी किस वंश का सर्वाधिक प्रतापी राजा था? ये आप लोगों के लिए होमवर्क छोड़ करके जा रहा हूं। देखता हूं कमेंट सेक्शन में कितने लोग आंसर करते हैं, और सीजीएल टीयर 2 की तैयारी कर रहे हैं तो देखता हूं कितना मजबूती के साथ आंसर करते हैं। चलिए ये देखिए, ये सभा लगी हुई है और यहाँ पर ऐसा डिपिक्ट किया गया है इस फोटो के माध्यम से कि यहाँ बैठे हुए हैं बौद्ध भिक्षु नागसेन और ये बैठा हुआ है मिलिंद, और मिनांडर बाद में यहाँ आकर के बैठ गया होगा और उसने कहा होगा गुरुदेव अपने चरणों में ले लो। ठीक है, आगे चलें तो आगे चल करके अगली चर्चा, भाई यहाँ तो ये प्रश्न हो गया। बताइए तीसरी बौद्ध संगीति किसके द्वारा आयोजित की गई थी? तीसरी वाली जो बौद्ध संगीति थी वो बौद्ध संगीति किसके द्वारा आयोजित की गई थी? फटाफट बताइए इसका क्या सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त द्वारा, कनिष्क द्वारा, अशोक द्वारा या हर्षवर्धन द्वारा? कौन थे वो व्यक्ति? जल्दी से बताओ, कौन हुआ करते थे वो व्यक्ति? तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को पता है कि अशोक ही हुआ करते थे। और अशोक ने जिस व्यक्ति से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी उनका नाम था मुगाली पुत्त तिस्स। हम लोगों ने चर्चा की है मुगाली पुत्त तिस्स के बारे में, तो हम लोग जानते भी हैं उनके बारे में काफी डिटेल में दोस्तों। तो ये हम लोगों ने कर लिया। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, अगले क्वेश्चन का आंसर भी आपको देना है कि जल्दी से बताइए बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? संस्कृत में, अर्धमागधी में, पाली में या प्राकृत में? जल्दी से बताओ। अरे ललिता, तुम्हें क्या इंटरेस्ट में शादी कब कर रहा हूं? मान लो मैं शादी कर भी लूंगा तो क्या होगा उससे, मतलब क्या मिलेगा आपको? ऐसी कौन सी जिज्ञासा जो किसी के जीवन में अंदर जाकर झांक के मिले आपको? एक तो होता है इंक्विजिटिवनेस और फिर दूसरा होता है कि इंक्विजिटिवनेस की पराकाष्ठा। उस पराकाष्ठा के उस पार जो लाइन होती है उस लाइन पे खड़े होकर तुम ये क्वेश्चन पूछ रही हो। <laughs> चलो, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है पाली भाषा। ये पाली है, तो पाली भाषा में धर्म ग्रंथों की, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना की गई है। ठीक है, चलो देखो, अब देखो दोस्तों, पाली भाषा क्यों इस्तेमाल की गई थी पता है? संस्कृत बहुत कठिन हो रही थी, प्राकृत बहुत कठिन हो रही थी, इसलिए फिर पाली भाषा में उन्होंने लिखना शुरू किया।
अच्छा, एक बात और ये भी बता दूं, सीजीएल टियर 2 मेंस का बैच दोस्तों अब लाइव होने वाला है 20 दिसंबर से। आप लोगों के पास समय कम है, कंप्लीट बैच में आप तैयारी करना चाहते हो तो एक बार जल्दी से सीजीएल टियर 2 मेंस का बैच ज़रूर लेना न भूलना। मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप उस बैच को ले सकते हो और क्या तरीका होगा। आप सीधे सीधे एक बार चले जाइए गूगल पर। गूगल पर जाने के बाद आप यहाँ पर अड्डा 24/7 टाइप कर लीजिए। अड्डा 24/7 टाइप करने के बाद ये वेबसाइट ओपन होकर के आती है। इस वेबसाइट को जैसे ही आप जाओगे ऑल कोर्सेज में, यहाँ एसएससी दिया होगा। एसएससी जैसे ही देखा ना आपने, एसएससी देखने के बाद आप यहाँ पर जा सकते हो SSC CGL में। सीजीएल में दोस्तों यहाँ पर एसएससी का महापैक, सीजीएल का महापैक और इस समय पर मिल रही है डबल वैलिडिटी। तो वैसे तो आप ये 7999 वाला कोर्स ले सकते हो, इस पर आप कोड लगाओगे वाई दो सौ तिरसठ, तो वाई दो सौ तिरसठ लगाते ही आपको मिल जाएगा एक ह्यूज डिस्काउंट भी। ये देखिए, लेकिन ये ह्यूज डिस्काउंट भी आपको क्या कह रहा है कि 12 महीने की वैलिडिटी के साथ सिर्फ सीजीएल के टीयर 2 के लिए ये बैच आपको मिल रहा है 1840 में। 12 महीने की वैलिडिटी, सीजीएल का टीयर 2 और ओनली 1840 रुपए। थोड़ा अगर कंपेयर करोगे आप तो कंपेयर करने में आपको ऐसा मिलेगा कि भाई अगर मान लो हम जा करके एक बार एसएससी का महापैक देखें जिसमें हम सीजीएल की तैयारी भी कर सकते हैं, सीएचएसएल की तैयारी भी कर सकते हैं, जीडी की, सीपीओ की, एमटीएस की, 4593 टेस्ट सीरीज मिलेंगी, 25,000 से ज़्यादा वीडियोस मिलेंगे, 2000 से ज़्यादा ऑनलाइन लाइव क्लास मिलेंगी और 1424 से ज़्यादा ई बुक्स मिलेंगी। अगर इतना सब कुछ हमें मिल रहा है दोस्तों तो 12 प्लस 12 महीने की डबल वैलिडिटी भी तो। अब ये 12,999 का, इसको अगर आप वाई दो सौ तिरसठ लगाते हो तो वाई दो सौ तिरसठ लगाते ही ये बैच वाई टू सिक्स थ्री, और जैसे ही आप वाई दो सौ तिरसठ लगाओगे, आपके वाई दो सौ तिरसठ लगाते ही ये बैच हो जाएगा मात्र दो हज़ार नौ सौ नवासी का। तो एक जगह लगभग उन्नीस सौ रुपये और एक जगह लगभग उनतीस सौ रुपये, यानी एक हज़ार रुपये के अंदर ही आपको 12 प्लस 12 महीने यानी 24 महीने की वैलिडिटी। अब आपको क्या-क्या मिल जाता है, लाइव क्लास मिल जाती है आपको, आपको मिल जाता है टेस्ट सीरीज, आपको मिल जाता है ई बुक। तो मतलब तैयारी करने के लिए जो कंटेंट चाहिए वो कंटेंट तो हम लोग दे देते हैं। सिलेबस आप लोगों ने वैसे भी पढ़ रखा है, तो इसी के अंदर आ जाएगा आपका वो सीजीएल का टीयर 2 का महापैक और सीजीएल का टीयर 2 का बैच, एमटीएस, जीडी, सारे के सारे बैचेस दोस्तों यहां पर आ जाएंगे। ठीक, तो अगर आपने सीजीएल का फॉर्म भर रखा है और अब इस समय पर आप लोग लगभग उस स्थिति में हो कि इसे क्रैक कर लो, तो दोस्तों मात्र वाई दो सौ तिरसठ कोड लगा करके आप उसे आराम से क्रैक कर सकते हो। और क्रैक करने के लिए आपको करना है ज़बरदस्त पढ़ाई। जैसे ही पेड कोर्स में स्वयं को इनरोल करो, लाइव क्लासेस वगैरह तो आपने देख रखी हैं, और जो भी आपको लाइव क्लासेस में हमसे हेल्प मिलनी चाहिए वो हम देंगे। हम आपको ज़बरदस्त तरीके से gk पढ़ाएंगे। हमारे पेड कोर्सेज में बहुत ही अच्छा लेवल ऑफ कंटेंट डिस्कस करते हैं हम। और यहाँ पर इसलिए थोड़ी सी प्रो इंग्लिश बैच हो जाता है क्योंकि इस प्रो वाले, हाँ प्रो इंग्लिश वाले बैच में हम लोग थोड़ा सा जा सकते हैं। साइंस वाले सर ने अफवाह फैला रखी है मेरे बारे में, ऐसा कुछ नहीं है, मेरी शादी नहीं है। उनको एक बार ऐसे ही मैंने गलती से बोल दिया था कि सर ऐसा कुछ होने वाला है, हो सकता है कि मेरी शादी हो आगे चल के। अब वो तो मुझे मिले भी नहीं, लेकिन उन्होंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये बोला है। दोस्तों उनकी बातों को सीरियसली ना लें, वाई दो सौ तिरसठ कोड का इस्तेमाल करें बिना सीरियसली हुए, और मात्र दो हज़ार नौ सौ नवासी में पूरा महापैक अपना बना लें। भाई डबल वैलिडिटी चल रही है ना, तो डबल वैलिडिटी वाला ऑफर तो लेना बनता है। चलो फिर ख्याल रखिए आप, हम यहाँ पर है ना, यहाँ पर हम लोग अब आगे चलते हैं और आगे चल करके आपसे विदा लेते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, गुड नाइट और टेक केयर।